सिलसिले को करते हैं शुरू। सुभाष है हमारे साथ फोन लाइन पर दिल्ली से। सुभाष जी नमस्कार, बताइए क्या क्वेश्चन है?
मेरा क्वेश्चन ये था, मैंने आज वो शेयर एक लिया था वेदांता 109 रुपये 70 पैसे का, उसके बारे में बताइए क्या पोजीशन है।
ओके
हाँ, वो डीलिस्टेड हो रहा है, क्या हो रहा है?
मानस, vedanta delisting फेल हुई और स्टॉक धड़ाम हुआ, आज 20% तक लुढ़क गया, इनको भी 12-13 रुपए का नुकसान हो रहा है हर शेयर पर। क्या सजेशन है अब इनके लिए?
देखिए, जब भी कोई स्टॉक में न्यूज की वजह से मूवमेंट आए तो आपको बिल्कुल कॉशियस रहना चाहिए। ऐसे स्टॉक में जब भी ट्रेड करें तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस जरूर फॉलो करें। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पर पैटर्न निगेटिव हुआ है, स्टॉक ने अपना 200 डे मूविंग एवरेज ब्रेक किया है। मैं तो समझता हूँ कि वेदांता में कभी भी उछाल मिले तो निकल जाए तो बेहतर रहेगा। और मेटल क्षेत्र में बेटर आइडिया है कि आप JSW steel में निवेश करें, क्योंकि यहाँ पर ट्रेंड पॉजिटिव लगता है और मैं अभी भी उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर कम से कम 10 से 15% का अपमूव शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकता है।
ठीक है, तो वेदांता से एग्जिट कीजिए और JSW steel आप खरीदिए, यहाँ पर आपके नुकसान की भरपाई हो सकती है जो वेदांता की पोजीशन में हो रही है। कपिल हैं गाजियाबाद से हमारे साथ फोन लाइन पर, बताइए कपिल क्या क्वेश्चन है आपका?
गुड इवनिंग दीपाली जी। मेरे पास विशाल फैब्रिक है 320 की बाइंग, उस पर मुझे राय चाहिए। और दूसरा, कंपनी ने कुछ मार्केट आवर्स के बाद बोनस का ऐलान किया है, उसके ऊपर थोड़ी सी राय चाहिए थी आप।
विशाल फैब्रिक्स और मानस 320 इनका परचेजिंग प्राइस है और जिस बोनस की बात कर रहे हैं, मार्केट आज के बाद नोटिफिकेशन बीएसई पर आया है कि 22 अक्टूबर को इनके रिजल्ट्स आएंगे और रिजल्ट्स के साथ कंपनी बोनस भी अनाउंस कर सकती है। और इनफैक्ट हाल ही में मैनेजमेंट भी था हमारे साथ जिसमें उन्होंने बताया था कि उनको 100 करोड़ का एक्सपोर्ट ऑर्डर मिला है, 60 करोड़ का और ऑर्डर भी आ सकता है और कैपेसिटी यूटिलाइजेशन भी 100% पर है। तो उस हिसाब से नंबर्स भी इस क्वार्टर के अच्छे एक्सपेक्टेड हैं। 351 पर है ये स्टॉक, वॉल्यूम्स के साथ लगातार बाइंग रही भी है। तो क्या करना चाहिए जिनके पास हो ये स्टॉक या फिर जो खरीदना चाहते हैं, क्या सजेशन होगा?
देखिए, ऐसे स्टॉक में जहां पर 5% का सर्किट हो, वहां पर जब भी आप ट्रेड लें, कभी लॉन्ग साइड पे इन्वेस्टमेंट के लिए या ट्रेडिंग के लिए ट्रेड लें, तो ध्यान रखें यहाँ पर आपके स्टॉप लॉस शायद जब लोअर सर्किट लगना शुरू होंगे तो वर्क नहीं करेंगे, इसलिए आपको बहुत कॉशियस होकर ट्रेड लेना है। जहां तक बात स्टॉक की है, पैटर्न पॉजिटिव है। करीब 6-7 दिनों, 6-7 वीक से हमने लगातार अपमूव देखा है, एवरी डे हमने 5% का सर्किट देखा है। पैटर्न अभी भी पॉजिटिव लगता है, शायद 385 से 400 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, तो आप बने रह सकते हैं। लेकिन फिर मैं रिपीट करूंगा कि 300, 340 स्टॉप लॉस जरूर लगाएं, उसके नीचे अगर फिसले स्टॉक तो अपनी पोजीशन से निकल जाए।
ठीक है, तो होल्ड कर सकते हैं स्टॉक, मोमेंटम पॉजिटिव है, 385 और 400 तक के टारगेट्स एक्सपेक्टेड हैं। स्टॉप लॉस मानस ने आपको 340 के आसपास का सजेस्ट किया है, तो उस पोजीशन के साथ बने रह सकते हैं इस पोजीशन में।